दोस्तो लो इंवेस्टमेंट में ऐसे प्रॉड़क्स बताने वाला हूँ जिनका बिजनस आप घर से शुरू कर सकते हैं यह बहुत अच्छा वीडियो होने वाला है उन सेलर्स के लिए जिन्होंने अभी तक ही कॉमर्स बिजनस शुरू नहीं किया करने की सोच रहे हैं कोई ट्रेडमार्क रेडमार्क लेने की ज़रूरत नहीं है कोई ब्रेंड ऑथराइजेशन लेने की ज़रूरत नहीं है यहां तक कि अगर आपका प्राइविट लेवल ब्रेंड भी है तो भी आप उन्हें एड़ करके अपने बिजनस को ग्रो कर सकते हैं बहुत अच्छी कैटेगरी है यहां तक कि Amazon के डेटाबेस को फैच करने वाली AMZ Scout टूल जो मैं यूज करता हूँ इन डेटा को निकालने में उन्होंने भी इसे ग्रेट नीश में रखा यानि कि एक ग्रेट कैटेगरी रखी है जो बहुत कम बजट में अच्छा बिजनस जनरेट कर लिए अगर आप इस टाइब के प्रोड़क्ट अपनी इन्वेंटरी में एड करते हैं तो उससे आपको काफी बेनेफिट भी मिल सकता है मैं यहां पर एक चीज एड और करना चाहता हूँ कि देखो कम बजट में बिजनस को ग्रो करना बहुत मुश्किल होता है ठीक है आप बिजनस को शुरू तो कर सकते हैं लेकिन उसके साथ साथ आपको बहुत सारी चीजों का ध्यान रतना पड़ता है आपको प्रोमोशन्स, दीज, एफ बहुत सारी चीज़ें होती है लेकिन एक छोटा सेलर जो अभी सिर्फ शुरू कर रहा है उसको पता भी नहीं है कि कौन सा प्रॉड़क्स सेल करना है उनके लिए ये वीडियो बहुत काम का है और साथ में जो सिलर स्ट्रगल कर रहे हैं जिनका बिजनस बिल्कुल ग्रो नहीं कर रहा है, उनके आसपास में कोई मैनुफेक्शरार नहीं है, कोई होलसेलर नहीं है बिना किसी देरी के सिधा चलता है, कम्प्यूटर की स्क्रीन पर और वहाँ पर जो चीज में बता रहा हूँ, उसे ध्यान से सुनेगा, ध्यान से समझेगा तो चलिए, चलता है सिधा कम्प्यूटर स्क्रीन पर सबसे पहली जो केटेगरी है, आप ध्यान से सुनेगा, आप इसको स्किप मत करेगा, क्यूंकि मैं इसमें सेल्स, डेटा और इनके कौन से प्रॉड़क्त, कितनी अच्छी सेल्स जेनरेट कर रहा है, वो भी बताने बाला हूँ सबसे पहली जो केटेगरी है, वो है कैंडल्स, ठीक है, आप देखिए, कितने वंडर्स कर रहा है कैंडल्स, मैं आपको बताता हूँ, अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ, कैंडल्स फॉर होम डेकर, ठीक है, तो जो आपको यह एमजी स्काउट टूल का साइड में बैज द सबसे कर रहा है, यह क्या कहा रहा है, ग्रेट नीश, यह बहुत अच्छी नीश है, जिसके अंदर अच्छा खासा बिजनस जनरेट किया जा सकता है, अगर आपके पास अच्छे प्रॉडक्स है, ठीक है, आप देखिए, यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियोज है, हाउ उसके लिए मैं आपका एक काम करूँगा, मैं AMC Scout टूल पर जाता हूँ, और वहाँ पर मैं इस कीवर्ड की थूरू सर्च करके आपको बताता हूँ कि कितनी सेल जनरेट हो रही है इन प्रॉडक्स के उपर, ठीक है, यह आगया मैं AMC Scout टूल पर, और यहाँ पर मैंने Candles for Home De पहले से एड कर रखा है, और यह देखिए, यहाँ पर यह इस टाइप के जो प्रॉडक्ट आपको दिख रहे है न, इसकी estimated revenue देखिए, तीन लाख, धाई लाख, करीब-करीब धाई लाख, यह सारे प्रॉडक्स देखिए आप, यह प्रॉडक्स जो Amazon के उपर अभी के अंदर, यह वो प्रॉडक्ट है, जिनके उपर करीब-करीब 2,96,000, 2,55,000 ऐसी sales generator है, तो यह एक बहुत high potential वाला अच्छा नीश है, जिसको consider करके आप अपने business को grow कर सकते हैं, डूसरी के टेगरी में आप लोगों को बताता हूँ, अब जो अगली के टेगरी है, वो है home decoration items, ठीक है, home decoration items में बहुत सारी चीज़ें आती है, बहुत सारी, जिसको आप भी बहुत कम budget में low investment में शुरू कर सकते हैं, यहाँबर मैं keyword डालता हूँ, home decoration items, और फिर देखते हैं, कैसी niche है, कौन से products है, कितनी sale हो रही है, वो सारा data आपको निकाल के बताता हूँ, home decoration items, ठीक को हम identify करने देते हैं, कि कैसा इसका niche है, कैसी categories है, और चोटे चोटे बहुत अच्छे अच्छे products हैं, देखो यहाँ पर भी candles आपको मिल जाएगी, यहाँ पर यह इस तरीके से गयतरी मंत्र यहाँ दे रखा है, यह गनेशा का एक symbol है, बहुत अच्छा सा plant दे रखा है, और एक अच्छी niche है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, नाइज नीश, एक अच्छी नीश है, जिसको आप जो है, देख सकते हैं, कि जिस पर आपको यह कितना अच्छा यह देखो lighting वाला product है, इस टाइप के products यहाँ आप भी तो sale कर सकते हो, क्यों नहीं कर सकते हैं, और लाइए कॉपी करने के बाद मैं हमारे tool पर आता हूँ, यहाँ आने के बाद इसको मैं paste करता हूँ, और paste करके find products पर click करता हूँ, और देखते हैं कि इस keyword के उपर कैसे products perform कर रहे हैं, कितनी sale generate कर रहे हैं, आपकी कितनी sale generate हो सकती है, इससे आपको idea लग जाएगा, आपके सामने एक ऐ इसके sales आप देख सकते हैं कि कितनी हो रही है, दोस्तों अगर आप यह product देखिए, सारे के सारे आपको लगवग यही दिख रहे है, गौत अच्छा product है, जिसके पर 230,000 की sales generate हो रही है, मैं इसको open करके बताता हूँ आपको, थोड़ा सा मुझे time दीजे, यह new product है, बिकॉज यह new product पे इतनी अच्छी sales अगर generate हो रही है, वाई is it not opening हो कि यह open हो गया है, ओके यह देखिए, यह product जिसके उपर करीब करीब 230,000 रुपे की sales generate हो रही है, तो दोस्तों आपके सामने है, यार देखो मैं तो यही बोलूँगा कि यह category आपके सामने है, यह product आपके सामने है, इस tool को अगर आप खरीबने जाते हैं और सारा data निकालने जाते हैं तो शायद आपको ज़्यादा पैसा भी देना पड़ सकता था, लेकिन मैंने लेकर आप लोगों के सामने यह tool लाकर रख दिया है, आप लोगों के सामने product की pricing लाकर रख दिया है, आप वो पता चल सकता है कि क्या product कैसा perform कर रहे है, Amazon पे home decoration category के अंदर, जो अगली category है, वो एक ऐसी category है, मेरा यकीन मानिए कि बहुत easy है, और उसमें तो order आने पर ही उसको product को बनाना है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ध्यान से समझेगा, आपके यहाँ पर, I'm sure, कोई ना कोई, frame बनाने वाला ज आप उसे जो है, इस frame में डालके, pack करके मुझे दे दीचे, एक deal set कर लीजे, और जैसे ही आपको order आता है, आप वो print निकलवाएं, और उसका poster बनवाई, या उसकी frame मनाएं, और उसे sale करें, मैं आपको बताता हूँ, जो posters हैं, ये posters में कोई limit नहीं है, ठीक है? इसी तरीके से मैं यहाँ पर लिखता हूँ, poster set करके मैंने search किया है, और अब हम देखते हैं कि इसकी कैसी जो है, ये नीश है, और इस पर कैसा business मिल रहा है, ये भी एक अच्छी नीश है, इसके उपर 7 जो है, number आ रहे है, out of 10, 7 marks मिले हैं इस नीश को, और इस नीश के उपर बी जो है, आपको काफी अच्छा खासा business मिल सकता है, ये देखो इतने सारे keywords है, सिर्फ एक यही ने इतने सारे keywords है, जिसके उपर आप काम कर सकते हैं, यहाँ पर मैं posters set को search करता हूँ और देखता हूँ कि इसके उपर कैसी sales generate हो रही है, क्या इसके उपर अच्छा business मिल रहा है, क्या इसके उपर लोग कमा रहे है, revenue generate कर रहे है, इस सारा data आपके सामने अभी fetch होने वाला है, कुछी समय में, yes, देखिए दोस्तों, 1,60,000 की sale, 1,56,000 की sale, 1,33,000 की sale, यह आप चीज समझे की, अगर आप 40-50,000 रुपे में business शुरू कर रहे हैं, तो इतनी sale भी अगर इस जो products है, decoration वाले जो products है, उनका business आप शुरू कर सकते हैं, और उस business में आपको बहुत low investment लगेगा, और बहुत अच्छे से आप उसको grow भी कर पाएंगे, so I hope मैंने आपको जो यह कुछ products बताए हैं, जिसके जरीए आप भी अपना e-commerce business शुरू कर सकते हैं, कोई brand लेने की जरूरत नहीं है, कोई brand authorization letter लेने की जरूरत नहीं है, आप इनको list करें और अपने business को grow करें, अगर यह वीडियो पसंद आया है, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को जरूर लाइक कीजएगा, और कोई सवाल है, तो comment box में आप पूछ सकते हैं, thank you so much guys इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए, take care